इंदोर में कोरोना के मामले तेजी से बढ़ रहे हैं वहीं सी शहर में शव के साथ दूर्दशा का आलम बदस्तूर जा रही है पहले प्रदेश के सबसे बड़े सरकारी अस्पिताल के मुर्दा घर में शव की दूर्गती हुई फिर अब नीची अस्पिताल में शव के चहरे और पैर पर घाव मिले आकरोशित परिजोनों ने अस्पिताल प्रबंदन पर लापरवाही कारोप लगाते हुए अपनी विधास जाहिर की दरसल अंदोर के अनुपूर्णा थाना शेत्र में स्थित यूनीक अस्पिताल में तीन दिन पहले 87 वर्षिय बजर्ग नवीन चंद्रजैन को कोरोना सिंक्रमेंट के चलते इलाज येतू भरती कराया गया था रविबार दोपहर तक वो परिजनों से फोन पर बात कर रहे थे इस दुरान उन्होंने या चिकित्सिकों ने उनकी हालत गंभीर होने की कोई बात नहीं की लेकिन रविबार रात उनकी मौत हो गई परिजनों की होश तो उस वक्त फाक्ता हो गए जब बुजर्ग के शव पर चूट के निशान दिखे यह निशान और किसी के नहीं बलकि चूहों के कुतनने के थे जी हाँ सही सुन आपने अस्पताल प्रबंदन की लापरवाही से चूहे शव को कुतर गए इसके बात परिजनों ने हंगामा कर दिया तक हा सकता है क्या आप एक जेको चूहे में बहुत ही काके रखी है आप हमको रात को बीट ने जाते तक है ने जाते जह तो सही है आपने आसे क्यों चोड़ा उनको यह कुई अन्य नहीं है यह बिल्कुल यह है यह गलत है और वारिम में से साइन भी करवाई गही है, यह अपर ठीक है, साड़े-आठे साइन करवाई है, तक कि मैं हम क्लाएं पाध के बाद है, जिए न हम जिम्दान नहीं होंगे, अक्रोशित परिजनों ने शव अस्पताल के बाहर रख कर ही हंगामा शुरू कर दिया मौके पर पहुची पुलस ने समझाइश दी हलाकि काफी देर होने के बाद भी अस्पताल की तरफ से कोई जम्यदान नहीं आया जानकारी मिलते ही मादले में मजिस्ट्रियल जांच की आदेश इंदौर कलेक्टर ने दिये SDM अजे देव शर्मा को इसकी जांच सौपी गई है पिरे रिपोर्ट कबरबार नियूस इंदौर